नमस्कार दोस्तों, आज हम सीखेंगे इनवर्स Head and Shoulder के बारे में और जानेंगे इसके हर पहलू को और हर एंगल से जानेंगे कि ये कैसे काम करता है और कहाँ पे इसमें एंट्री और स्टॉप लॉस लगाया जाता है और इसको ट्रेडिंग में कैसे इस्तेमाल किया जाता है। इन्हीं बातों को आज हम सीखने वाले हैं। साथ में आज मैं आपको एक गिफ्ट देने वाला हूं। इस वीडियो को इसलिए लास्ट तक देखिए और इसके अंदर ही वो गिफ्ट छुपा हुआ है। इस वीडियो को बिल्कुल लास्ट तक देखिए और पाइए आपका गिफ्ट बिल्कुल फ्री में। तो चलते हैं हम चार्ट की ओर। इनवर्स Head and Shoulder या Inverted Head and Shoulder आप इसे कह सकते हैं। आज आप सीखने वाले हैं इनवर्स Head and Shoulder और ये ट्रेडिंग में कैसे हेल्प करता है, इसके हर पहलू को, हर एंगल को हम आज सीखने वाले हैं। तो देखते हैं ये कैसे काम करता है और किस टाइप से ये मार्केट में अपना रूप दिखाता है, बनता है। तो आप देखिए कि ये मार्केट में क्या करता है, बनता है, जब कौन सा ट्रेड इसके बाद लेना चाहिए। इन्हीं बातों को जानने के लिए आप इस इनवर्स Head and Shoulder को सीखिए और ये बहुत जरूरी pattern है। तो ये देखिए मार्केट में फॉल चल रहा था, ये देखिए ये क्या था, थोड़ा पतला कर लेते हैं। मार्केट में चल रहा था फॉल। हाँ जी, आपने देखा कि मार्केट में क्या है, फॉलिंग आ रही है, यानी सेलर जबरदस्त तरीके से हैवी है। इसके बाद क्या होता है, एक लेवल आता है, यहां पे बायर एक्टिवेट हो जाते हैं। इस लेवल के ऊपर क्या होता है, बायर एक्टिवेट हो जाते हैं और मार्केट फिर से ऊपर जाती है और एक लेवल के ऊपर आके रुक जाती है। और इसके बाद फिर सेलर अपना दबदबा बढ़ाते हैं और मार्केट को फिर नीचे लेके जाते हैं, ये वाला। और फिर क्या होता है, ये देखिए पहला जो लो था, ये वाला लो, ये लो इससे नीचे बनता है। हाँ जी, और इसके बाद क्या होता है, बायर फिर एक्टिवेट होते हैं, मार्केट को ऊपर लेके जाते हैं, परंतु कहां तक लेके जाते हैं, उसी लेवल तक लेके जाते हैं जिस लेवल तक पहले लेके गए थे। और सेलर ने फिर से वापस अपना काम स्टार्ट किया और मार्केट को फिर नीचे लेके गए, परंतु कहां तक है, इस लो तक नहीं लेके गए, इससे पहले ही इन्होंने हार मान ली। ये देखिए, और फिर यहां से बायर एक्टिवेट हुए और मार्केट को ऊपर लेके गए। और इसके बाद क्या होता है, यही चीज सीखने वाली है। इसके बाद क्या होता है, ये देखिए मार्केट नीचे आई, ऊपर गई, नीचे आई, ऊपर गई, नीचे आई, ऊपर गई। तो यहां देखिए ये जो पहला लो बना, इसको हम कहते हैं Left Shoulder. ये देखिए क्या कहते हैं, Left Shoulder. फिर मार्केट थोड़ा ऊपर गई और फिर नीचे गई, ये देखिए ये बन गया हेड। ये उल्टा है, Head and Shoulder, यानी आदमी को उल्टा कर दीजिए। ये इसका हेड हो गया, ये इसके दो वाले साइड वाले दोनों कंधे बन गए, ये शोल्डर बन गए।
आपने देखा ऐसे ऐसे करके मार्केट ने एक pattern बना दिया जिसका नाम है head and shoulder, inverse head and shoulder. ये वाला इनवर्स क्यों? क्योंकि ये उल्टा है। Head and shoulder बनेगा तो ये ऐसे बनेगा, ये देखिए, और ऐसे होता है। ये बिल्कुल इसका अपोजिट है, इसलिए इसको इनवर्स Head and Shoulder कहा जा रहा है। तो आपने देखा ये कैसे बन रहा है, ये चार्ट पे आपने इसकी आकृति को देख लिया है और ये ऐसे बनता है और ये हेड बन गया और इसका शोल्डर बन गया। फिर इस टाइप से हम क्या करेंगे, इस neckline को मिला देंगे, जैसे कि ये मिला हुआ है। क्या करेंगे, इस neckline को मिला देंगे। इस neckline का यहां पर क्या होता है, breakout होता है और इसके बाद फिर एक थोड़ा सा प्रॉफिट बुकिंग आता है और मार्केट नीचे, और फिर क्या होता है, मार्केट ऊपर निकल जाती है। तो आपने देखा कि ये इनवर्स Head and Shoulder कैसे बनता है और चार्ट पे कैसे काम करता है। ये मैं आपको एक एग्जांपल लेके दिखाऊंगा कि चार्ट पे ये कैसे काम करता है, इसकी एंट्री कहाँ होगी और इसका स्टॉप लॉस कहाँ होगा। यही चीजें आपने सीखनी है। और चलते हैं एक चार्ट के ऊपर जिसके माध्यम से आपको समझ आ जाएगा कि कहां से कैसे क्या करना होता है। तो अब हम एक चार्ट लेके आते हैं, उसको देखते हैं। तो अब हम आ गए हैं एक चार्ट को लेकर आपके सामने। चार्ट पे क्या दिखाई दे रहा है, ये है inverse head and shoulder chart pattern. इसमें क्या होगा, आपने देखा कि मार्केट डाउनफॉल में थी और इसके बाद क्या होता है, एक इनवर्स Head and Shoulder बनता है। ये देखिए, ये वाला देखा आपने, पहचान लिया। इसको एक बार रिमूव कर देता हूं। देखिए ये तो हो गया हेड और ये हो गए शोल्डर, ठीक है। तो ये थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो सकता है, फर्क में हो सकता है, बिल्कुल लेवल में नहीं बनता है, ये आपको ध्यान रखना है। एक दो परसेंट जो ये वाली neckline है टेढ़ी बन सकती है नीचे की साइड या थोड़ी ऊपर की साइड। इससे आपको घबराना नहीं है कि ये इनवर्स Head and Shoulder नहीं है, ऐसा नहीं सोचना है। आपने क्या देखना है कि दो कंधे बने हुए हैं और एक सर बना है उल्टा, यही आपने पहचानना है चलती मार्केट में। इसके बाद क्या होता है वो आपको दिखाते हैं। ये देखिए, ये इनवर्स Head and Shoulder बन गया आपका, अच्छे से नहीं बना, फिर से बनाते हैं। ये देखिए बन गया है इनवर्स Head and Shoulder. इसके बाद देखिए इस neckline के आसपास आ गया है। इसके बाद क्या होता है, breakout होता है।
Breakout होने के बाद फिर मार्केट ऊपर के लिए निकलती है। ये देखिए, ये जो ट्रेड है ये आपने कैप्चर करना है, ये वाला, ये वाला ट्रेड आपने कैप्चर करना है। इसी के लिए इनवर्स Head and Shoulder को आपको सीखना चाहिए। और वीडियो को लास्ट तक देखिए, आपको एक कैंडलस्टिक चार्ट pattern की पीडीएफ मैं गिफ्ट देने वाला हूं आज के इस वीडियो के साथ में, तो आप वीडियो के साथ में बने रहें और लास्ट तक देखिए। लास्ट में कैंडलस्टिक चार्ट pattern की पीडीएफ के बारे में फिर से मैं बताऊंगा। तो आप देखिए इनवर्स Head and Shoulder आपका ये बन गया है। इसके बाद क्या होगा, इसके बाद breakout होने वाला है। Breakout होगा और एंट्री होगी और स्टॉप लॉस होगा। अब सवाल उठता है एंट्री कब लेनी है, स्टॉप लॉस कब लगाना है। तो देखिए आपको मैं थोड़ा सा इसको जूम करके दिखाता हूं ताकि आपको आसानी रहेगी समझने में। ये देखिए, ये वाली कैंडल है, ये वाली कैंडल, इसने breakout किया है इसे neckline का। हाँ जी, इस neckline का इसने breakout किया है। क्या किया है, breakout किया है, ध्यान रखिए। तो इस कैंडल के पास देखिए वॉल्यूम कितनी जबरदस्त है, यानी वॉल्यूम भी बढ़ी हुई है, breakout भी हो रहा है, यानी पॉजिटिव साइन दिखाई दे रहा है। तो आपने क्या करना है, इसके बाद एंट्री बनानी है। जैसे ही ये neckline ब्रेक होती है, ये वाली जो कैंडल है, रेड वाली जो कैंडल है, इसमें हमने एंट्री बनानी है। क्या करना है इसमें, हमने अपनी एंट्री बनानी है। ये लीजिए, ये आपकी एंट्री बन गई है। कहां पे, इस कैंडल के आसपास आपकी एंट्री बन गई, ये रही। अब बच गया स्टॉप लॉस। स्टॉप लॉस कहां लगाएंगे, स्टॉप लॉस लगाएंगे जिस कैंडल ने इस लाइन को ब्रेक किया है। याद रखिए, जिस कैंडल ने इस लाइन को ब्रेक किया है, इस कैंडल के लो के पास। तो क्या करेंगे हम, इस लो को मार्क करते हैं, कहां है इस कैंडल का लो। तो आप देखिए कि इस कैंडल का लो ये वाला है, ये वाला। तो यहां आपका क्या बनेगा, ये आपका बन गया स्टॉप लॉस। हाँ जी, ये आपका स्टॉप लॉस बन गया, ये आपकी एंट्री बन गई। टारगेट क्या होगा, टारगेट होता है ये वाला। आप देखिए जितना पॉइंट का आपका टारगेट बनेगा वो आपको कहां से नापना है, इस neckline से लेके और यहां तक आपने मेजरमेंट करना है कि ये कितने पॉइंट है। ये वाले, ये मान लीजिए कि ये हैं 80 पॉइंट। कितने हैं, ये 80 पॉइंट है। तो हमने क्या करना है, 80 पॉइंट इस एंट्री के बाद, कहां से, neckline के बाद आप समझिए ये आपके 80 पॉइंट हो गए। तो आपने यहां से 80 पॉइंट अप टारगेट नापना है। कैसे, ये देखिए, अगर यहां 160 पे है, ये रहा, ये देखिए ये कहाँ पे है, ये 160 के आसपास है। तो इसमें से 80 और जोड़ लीजिए, तो 160 में 80 जोड़ेंगे तो आपको दिखेगा कि 240 के आसपास आपका टारगेट आएगा। तो आप ये देखिए टारगेट और भी ऊपर जा रहा है। तो ये मैंने नापा नहीं है, ये 50 भी हो सकता है, 60 भी हो सकता है, 70 भी हो सकता है, ये एक अनुमानित है। उसी अनुसार आपको ऊपर की ओर अपना टारगेट डिसाइड करना है। तो आपकी सारी क्वेरी क्लियर हो गई होंगी। ये आपकी एंट्री है, ये आपका स्टॉप लॉस है, टारगेट कौन सा है, ये जितना भी हिस्सा है उतना ही आपका टारगेट इस एंट्री पॉइंट से ऊपर लगेगा। तो बिल्कुल क्लियर है, एंट्री स्टॉप लॉस टारगेट, और आपको ये हर जगह पैसा कमा के दे सकता है अगर राइट एंट्री होगी। देखिए एंट्री होने के बाद मार्केट ऊपर गई, थोड़ा सा कंसोलिडेशन हुआ। क्यों हुआ? यहां जिसने भी एंट्री बनाई थी, यहां पे जिसने भी एंट्री बनाई थी इस जगह पे क्या हुआ, यहां पे प्रॉफिट बुक स्टार्ट हो गया और थोड़ा मार्केट नीचे आई और उसके बाद क्या हुआ, मार्केट फिर से अपसाइड के लिए निकल गई। अगर लंबा टारगेट प्राप्त करना है, अगर लंबा टारगेट लेना है तो थोड़ा सा ध्यान कीजिए। ये आपकी एंट्री है, ये आपका स्टॉप लॉस है ये वाला, और देखिए कंसोलिडेट कर रही है मार्केट। स्विंग टू स्विंग आप अपना स्टॉप लॉस ट्रेल कर सकते हैं। जब देखिए एक बार कंसोलिडेट किया, मार्केट में रिट्रेसमेंट आया, कुछ प्रॉफिट बुकिंग आई, मार्केट नीचे आई और मार्केट फिर ऊपर निकल गई। तो आप क्या करेंगे, ये वाला जो स्टॉप लॉस है आपका, इसको क्या करेंगे, उठा के यहां से यहां ले आएंगे। आपने देखा आपका स्टॉप लॉस यहां आ गया, तो क्या फायदा होगा, देखिए हमने स्टॉप लॉस को उठा के ऊपर कर दिया, फिर क्या हुआ, आप देखिए मार्केट थोड़ी सी नीचे आई, यहां जिसने एंट्री बनाई है उन्होंने फिर से प्रॉफिट बुक किया और यहां से स्विंग निकल गया। ये हाई जैसे ही निकला, ये हाई, ये वाला जो हाई था, ये वाला जैसे ही निकला, अगर आपने टारगेट बुक कर लिया तो अच्छी बात है, अन्यथा लंबा टारगेट लेना है तो क्या किया, स्टॉप लॉस आपने यहां रख दिया और फिर मार्केट ऊपर निकल गई। और यहां से ऊपर निकलने के बाद क्या होगा, आपका स्टॉप लॉस ये आ गया। ये स्टॉप लॉस ट्रेल हो रहा है आपका साथ साथ। देखिए इसमें आपको क्या फायदा है, अचानक से मार्केट कभी भी अगर यहां से रिवर्स आ जाए तो आप यहां पे जो आपका प्रॉफिट है इतना, यहां से यहां तक का जो प्रॉफिट है, यहां आपका ट्रेड कट हो जाएगा और मार्केट चाहे नीचे आ जाए परंतु आपको लॉस नहीं होगा, ना ही आपका प्रॉफिट जाएगा। हो सकता है कुछ 5 10 20 पॉइंट चले जाएं, ये बात मैं मानता हूं, परंतु ट्रेलिंग करने पे क्या है, लंबा टारगेट मिल सकता है। यहां पे जाने के बाद आपका ये वाला, तो ऐसे ऐसे करके आपको स्टॉप लॉस ट्रेल करते रहना है और ऐसी अच्छी चीजें आपको सीखेंगे तो Trading में आपका इंप्रूवमेंट होगा और Trading में आप पैसा कमा पाओगे। और Trading में पैसा कमाना है तो ऐसी अच्छी चीजें आपको हर रोज सीखनी पड़ेंगी और चार्ट को अध्ययन करना पड़ेगा। अब आपका गिफ्ट बचता है, आप जाइए नहीं कहीं भी, वीडियो अभी कंप्लीट नहीं हुई है, आपको अभी गिफ्ट मिलने वाला है। तो वो गिफ्ट आपका क्या होगा मैं अभी बताने वाला हूं। तो अभी आपके लिए मैं कैंडलस्टिक chart pattern की जो बुक होती है उसका जो पीडीएफ होता है कैंडलस्टिक chart pattern का, वो आपको गिफ्ट में देने वाला हूं। आपको करना क्या है, आपको करना है वीडियो पे अच्छे अच्छे कमेंट और आपका व्हाट्सएप नंबर उसमें डाल देना है, ताकि मैं आपको वीडियो की जो गिफ्ट है, पीडीएफ है, वो आपको मैं आपके व्हाट्सएप नंबर पे सेंड कर सकूं। तो आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अच्छी अच्छी जानकारी हमारे चैनल पे आपको मिलती रहेंगी। और अगर आप Trading कर रहे हैं, लाइव स्ट्रीम में भी जुड़ सकते हैं। हर रोज लाइव स्ट्रीम में आपको मौका दिया जाता है कुछ भी सीखने का, फ्री ऑफ कॉस्ट। हाँ जी, हर चीज सीखने को मिलेगी आपको फ्री ऑफ कॉस्ट। तो ये चैनल आपको फ्री ऑफ कॉस्ट सब कुछ सिखाने को तैयार है, परंतु आप सीखने वाले बनिए। और एक हमारा टेलीग्राम चैनल है, इसका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा और टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए। Trading में काफ़ी हेल्प आपकी करता है, काफ़ी गिफ्ट्स वगैरह मैं आपको देता रहूंगा, हर रोज कुछ ना कुछ आपको मिलेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद दोस्तों।